अब कलपना कीजिए सटर साल तक मारत की सिमा में रह करके हमारे सीख पंद के अनुवाई दूर्विन से पाकिस्तान के अंदर करतारपूर सहाब के दर्शन करते थे हमने रास्ते खोल दिये दोस्तों अब अस्पिती बदल गई है हमने लंगर की बस्तों से जीएस्टी भी हटा दिया हमने स्वान मंदिर के लिए पहली बार वीर बाल दिवस मना कर हमने सत्य और नय के लिए बलिदान देने वाले साहब जादों को सौर्यों को सम्मान दिया अज केरल का बच्चा भी जानता है कि साहब जादे का बलिदान कैसा था नागालेंड का बच्चा भी जानता है कि साहब जादों ने कितना बड़ा बलिदान दिया था साथिवा अपकानिस्थान से भी गुरु ग्रंद साथ के स्वरूपों को पूरे सम्मान के साथ भारत लाए इसके साथ ही हमारी सरकार ने हज की प्रक्रियां में सुधार करके यात्रा को सुविधा जनक बनाया आज बिना महरम के हज करना भी संबव हुआ है इसे महिलाओं के लिए भी हज करना आसान हुआ और हजजारों महिला एक गई साथ योग दोहजार चौदा में जब मैंने सपत ली तो हमारे कई आलोचक कहते थे मोदी जी एक राज्य के बार उनका क्यान हो है इतना बड़ा देश इतनी बड़ी दुनिया यह मोदी क्या करेगा कैसे करेगा ठीक है गुजराद चलाया होगा लेकिन वो सब सोचने देख लें विदेश नित्य को लेकर बड़ी बड़ी बाते कही जाती थी अभी मैं कुछ दिन पहले ही यही और कतर से जाकर कर आया हूँ तमाम प्लेशों से हमारे रिष्टे कैसे मजबूत है यह आज दुनिया देख रही है आज पस्ची में एशिया के देशों से हमारे संबन अब तक की सबसे मजबूत स्थिति में है 2015 में जब मैं यही गया था पहली बार आप हैरान हो जाएंगे मेरे पहले चौती साल तक देश का प्रधानमत्री बाहर नहीं गया था सोचिए किस तरह हमने उस पूरे ख्षेत्र को छोड़ रखा था कॉंग्रेस की सरकारें पूरे वेस्ट एशिया को सिर्फ पाकिस्तान के संदर्ब में देखा करती थी उन्हें भारतियों की शक्ती और उनके विश्वास पर परोसा ही नहीं था लेकिन आज भारतिय ख्षेत्र से संबंदों का नया अध्याय लिख रहा है पहले लोग सोते थे कि बस तेर का इंपोर्ट कर लेते हैं और यहां से कुछ लेबर बेच देते हैं ताकि उनको रोजी रोटी बिल जाए अब ऐसा नहीं है आज ट्रेड टेक्नोलोजी टूरिजम ऐसे अनेक शेत्रों में हमारे सम्मत बहुत बहतर हैं और हम निरंतर विकास कर रहे हैं यहां तक कि अरब के पांच देशों ने मुझे अपना सरवोच सम्मान तक दिया है यह सम्मान मोदी का नहीं है एक सो चालिस करोर भारतियों के सामर्थ का सम्मान है और भायों भानो विदेश निति के जो भी जानकार है वो विदेश से मिले हर संकेज भी पकड़ ले रहे होंगे आज अलग अलग देशों में सत्ता और विपस के दल एक खुल कर मानते हैं कि भारत के ससक्त होने से पूरी दुनिया का हीत होने वाला है यह पूरी दुनिया मानने लगी है आज हर महाद्वीप में भारत का सम्मान भारत की ताकत बढ़ रही है हर देश भारत से गहरे समंद बनाने पर जोड दे रहा है और इन सब के बीच कोई देश हमारी सरकार से बाच्चीत के लिए है आप जानकर गहरान होंगे अभी तो चुनाव बाकी है लेकिन मेरे पास जुलाई अगस सितंबर के डेट पड़े हुए निमंदर दे करके इसकारत क्या है इसकारत है कि दुनिया के विम्बिन देश भी बीजेपी की सरकार की बापसी को लेकर पूरी तरह आस्वस्त है वो भी जानते हैं दुनिया के हर देश जानता है दुनिया के हर शक्ति जानती है हाएगा तो हाएगा तो साथियों कॉंग्रेश से साथियों कॉंग्रेश से देश को बचाना देश के हर नागरिक को बचाना हमारे बच्चों का हमारे उवाओं का भविश बचाना बीजेपी के प्रत्य कायरकर्टा का दाईत्व है कॉंग्रेस का ट्रेक रिकॉर्ड हम सभी के सामने है कॉंग्रेस अस्थिर्ता की जननी है कॉंग्रेस परिवारबाद की जननी है कॉंग्रेस ब्रस्टाचार की जननी है और कॉंग्रेस तुष्ठी करण की भी जन्नी है सत्तर के दसक में जब देश में कॉंग्रेस के विरुद गुशा बढ़ना शुरू हुआ तो खुद को बचाने के लिए इसने अस्तिरता का सहरा लिया हर नेता की सरकार कॉंग्रेस ने अस्तिर की आज यहां प्रस्ताव के समय इसकी चर्टा आई है तो मैं ज़्यादा उसके लिए कहता नहीं हूँ आज भी यह लोग अस्तिरता पाइदा करने के लिए नई नई साजी से कर रहे हैं इन लोगों ने मिलकर जो गड़बंदन मनाया है उसकी भी यही पहचान है कॉंग्रेस के पास विकास का एजेंड आ रही है फुचर का रोड़ब अप नहीं है यह देश को कभी भासा के आधार पर तो कभी छेत्र के आधार पर मांटने में जुटे हुए है ताथ क्यों कॉंग्रेस का एक सबसे बड़ा पाप यह रहा है को देश की सेनाओं का मनुबल तोड़ने से भी पीछे नहीं रहे है भारत की राष्टिय सुरक्षा और सामरिक सक्तिकों नुक्सान पहुंचाने में कॉंग्रेस ने कोई कसर नहीं छोड़ी है जब भी देश के रक्षा खेत्र में कोई बड़ा काम हुआ जब हमारी सेनाओं ने कोई उप्लब्द्य हासिल की कॉंग्रेस ने हर बार उन पर सवाल उठाए आप सिर्फ सोचिए कि पांच साल पहले इन लोगों ने क्या कहा था इन लोगों ने हर कोशिश की कि हमारी वायू सेना को राफेल जैसे एरवांस एरकाफ न मिल पाए इन्हों ने अब प्रचार किया कि हिंदुस्तान एरोनोर्टिकल लिमिटेड को हेल को खत्प किया जा रहा है ये लोग तो HL के बाहर फोटों तक खींच वाले के लिए चले गए थे लेकिन देखिए HL आज कैसे दुमदाम से आगे बढ़ रहा है आज देखिए कितने सारे ओडर आज उनके हाँ बूक किये गए है आज देखिए HL का मार्केट वैल्यू कितना बढ़ गया है अर्जिकल स्टाइक करने पर उनके पराक्रम पर सवाल खड़ा कर दिया कि जब एर्स्टाइक हुई कि तो किसी सभलता के प्रमाण मांगे जाने रगे हैं कॉंग्रेस भारती सेनाओं के अपमान का कोई मोका नहीं छोड़ती है कि साथियों कॉंग्रेस कितनी कंफ्यूज है इसका उदाहन में आपको देना चाहता हूं कॉंग्रेस पे लड़ाई चल रही है और बड़ी तगड़ी लड़ाई चल रही है लेकिन मजा यह है कि सिद्धान्तों के नहीं चल रही है योजनाओं को समन में नहीं चल रही है लड़ाई क्या चल रही है आपको जान करके असरे होगा क्या लड़ाई है कॉंग्रेस में एक वर्ग है जो कहता है कि मोदी से तीखी नफरत करो मोदी पर व्यक्तिकत आरोप लगाओ मोदी की छबी खराब करने लिए हर खतकंडे अपनाओ एक वर्ग है कॉंग्रेस के अंदर एक दूसरा वर्ग भी है जो कॉंग्रेस की मुल परंपराव से निकला हुआ है जो कहता है कि मोदी पर व्यक्तिकत आरोप नफरत से कॉंग्रेस को बाहर निकालो इससे कॉंग्रेस को और ज्यादा नुक्षान होता है यानि कॉंग्रेस हम से साइधांतिक मुद्वपन लड़ाई नहीं लड़ रही है कॉंग्रेश इतनी हतास है कि उसमें सैद्धान्तिक विरोत बैचारिक विरोत का साहस भी नहीं बचा इसलिए गाली गलोश और मोदी पर जूटे आरो भी उनका एक मात्रहिजंडा बन गया है साथियों लाल किले से मैंने कहा था यही समय है यही समय है भारत के इतिहास में आज वो समय आ गया है जब हमें अपने देश का भाग्य बदल देना है और साथियों मैंने देश वास्यों को लाल किले से कहा था और आपको तो कई बार कह चुका हूँ मैंने देश वास्यों कहा था कि अगर आप 10 गंटे काम करेंगे तो मोदी 14 गंटे काम करेंगा अगर आप 12 गंटे काम करेंगे तो मैं 13 गंटे काम करूंगा अगर आप 14 गंटे काम करेंगे तो मैं 15 गंटे काम करूंगा मेरे साथियों देश बर के मेरे कार करता हो देश बर के मेरे देश को उजवल भविश के लिए आसा लगा कर बैटे वे लोगों मैं कहना चाहूंगा आने वाले सौ दिनों तक बीजेपी के हर कार करता को अपने लिए नए लक्ष बनाने होंगे उन्हें प्राप्त्य करना होगा बीते वर्सों में भाजपात सरकार की योजनाओं का लाप करोर लाभारतियों को मिला है हमें हर लाभारति तक पहुंचना है और मेरी व्यक्ति कि प्रांखना है करोगे ज़र आहाथ बरकर के बताईए करोगे करोगे हर लाभारति के पास जाईए उनको कहना कि प्रधान सेवक नरेंद्र मोदी ने उन्हें प्रणाम कहा है और इसमें आपको नमो एप से भी बहुत मदर्ज मिलेगी आप नमो एप के जरिये मेरा प्रणाम और मेरी चिठी उन लाभारतियों तक जरूर पहुंचाएंगे किसी भी बूथ में एक भी फर्स टाइम वर्टर ऐसा नहों जिस तक बीजेपी का कारकरता पहुंचान नहों आपको उन्हें पिछले दस वर्षों के काम और आने वाले पांच वर्षों के प्लान इसके विशे में जुरूर बताना है मैं आपको उन्हें नमो एप पर विक्सीद भारत का ब्रांड एम्बेसेडर बनाने के लिए हमें उसको जोड़ना है वो हमारा एम्बेसेडर है मत्तान के दिन इन सभी मत्दानताओं को बूथ पर लाकर हमें कमल निशान पर मत्दान करवाना है और जहां एंडिये के साति हो उनके निशान पर मत्दान करवाना है साति हमें याद रखना है हमें सिर्फ सरकार बनाने के लिए लोगों को नहीं जोड़ना है बलकि देश बनाने के लिए भी तो लोगों को जोड़ना है जो किसी भी कारण से अभी भी भाज़पा से दूर है उन तक हमें पहुँचना है सबका साथ सबका विकास ही हमारा मंत्र है हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने जो सपने देखे थे अब उन्हें पूरा करने का समय आ गया है और इसके लिए भाज़पा जरूरी है इसके लिए इसके लिए इसके लिए भाज़पा सरकार जरूरी है आज देश की जनता कह रही है बश्टा चार पर सक्त कारवाई होती रहे इसलिए मंगाई पर लगाम लगी रहे इसलिए देश के दुश्वनों में डर बना रहे इसलिए निवेस और मोकरी के अवसर बढ़ते रहे इसलिए भारत तीसरी बड़ी सबसे आर्थिक ताकत मने इसके लिए भारत में तेजी से इंफ्रोस्टेक्टर का निर्माण हो इसलिए आत्म निर्बर भारत अभ्यान सबल हो इसलिए करोर भारतियों को मुक्तर आसन मिलता रहे इसलिए किसानों को सम्मान निदी मिलती रहे शत्पतिश अर्ला भारति तक देजी से अर्लाब पोचे इसलिए साथ्यों आप यहां से एक नए संकल्प के साथ अपने खेत्र में जाएं अपकी बार अपकी बार चार सो पार अपकी बार इस मिशन पर हमें जूट जाना है आप सबको मेरी तर्फ से अनेक अनेक शुब कामना हैं मेरे साथ बोले भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की मैं सबता अभी बंदे मात्रम होने वाला है अन्य प्रधान मंत्री जी के संबोधन के बाद अभी राश्ट्रगान होगा हम सभी अपने इस्तान पर खड़े हो जाए राश्ट्रगान तो लोगसवा चनाफ फर महा मन्थन हो रहा है अपकी बार चार सो पार का नारा एक बार फिर से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी द्वारा लगाया गया है पूरी तरह से बीज़ेपी चुनावी मोड में आ चुकी है चुनावी एक्षन में जुट चुकी है आखर किस रण नीती के दहत आगे बढ़ना है और क्या क्या कुछ करना है योजनाओं का लाब किस तरह से लोगो मोधी द्वारा लिया गया है महा मंत्र लगातार जारी है साथी साथ जीत का मंत्र देने का सिलसला भी चल रहा है जीत का मंत्र भी सभी निताओं कारिकरताओं को दिगजों को दिया गया है कि आखर किस रण नीती के तहत आगे बढ़ना है और चौबीस को फत्य करना है फत् इसके बाद खास बेठक हो सकता है शाममे हो इमादिवेशन का आख고 रूप से जीत का मंत्र दिया गया और कैसे आगे चलना है और कैसे आगे चलना है किस तरह से फता करना है 2024 का चुनाव और चार सो पार